बात झारखंड के एक शख्स की जिसके शरीर में गर्दन के नीचे का हिस्सा सुन्न है। तमाम मुश्किलों के बावजूद अजय राज खेल के जरिए अपनी पहचान बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आर्थिक परेशानी आड़े आ रही है। देखते हैं ये रिपोर्ट।
झारखंड के गढ़वा जिले के बोसिया खिलाड़ी अजय राज संघर्ष और हौसले की मिसाल हैं। सिर और गर्दन को छोड़कर शरीर का कोई भी हिस्सा काम नहीं करता। दरअसल 2006 में 16 साल की उम्र में सड़क हादसे में रीढ़ की हड्डी टूट जाने के कारण अजय का शरीर लकवाग्रस्त हो गया। तब से वो व्हीलचेयर पर हैं, लेकिन अजय ने हिम्मत नहीं हारी और खेल को अपने जीने का मकसद बना लिया।
2006 में बाइक से गिर गया था मैं और उसके बाद से मुझे रीढ़ की हड्डी में चोट लगी और गर्दन के नीचे का हिस्सा पूरा पैरालाइज हो गया। तो तब से लेकर अब तक मैं व्हीलचेयर पे ही हूँ और मैं अपनी बॉडी का कोई भी पार्ट मूव नहीं कर सकता हूँ सिवाय अपने गर्दन का।
हैदराबाद में हुई पांचवी बोसिया नेशनल चैंपियनशिप में रजत पदक जीता था।
الاستمتاع.
अजय दुबई में हुए बोसिया खेल प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय पैरालंपिक प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेने के लिए उन्हें खास इक्विपमेंट की जरूरत है। इसके लिए अजय ने सरकार से मदद की गुहार लगाई है। राज्य सरकार ने भरोसा तो दिया था, लेकिन अब तक कुछ हो नहीं पाया है।
पिछले कई दिनों से मैं एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। एक्चुअली मैं एक गेम खेलता हूँ बोसिया, जो कि हायर डिसेबिलिटी के लिए होता है और जिनका कोई भी गर्दन सिर्फ चलता हो या हाथ चलता हो या मतलब जो भी हायर डिसेबिलिटी में आते हैं, उन सब के लिए ये गेम है। ये एक इंटरनेशनल गेम है और मैं इस गेम को 2019 में इंडिया रिप्रेजेंट भी किया था। मैं इंडिया की तरफ से खेलने गया था और इक्विपमेंट मेरे पास नहीं है।
नवंबर में दुबई में होने वाले अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट के लिए अजय का चयन हुआ है। उम्मीद है कि उन्हें समय रहते मदद मिल जाएगी। रांची से हरिवंश की रिपोर्ट, NDTV India के लिए।